आज मैं आपको एक ऐसे बिजनेस के बारे में बात करने वाला हूँ जो कि पूरी साल चलने वाला है। इस बिजनेस में कोई बहुत ज़्यादा झंझट वाला नहीं है। ये मार्केट में इनकी बहुत काफ़ी सारी डिमांड है और आने वाले दिनों में भी इनकी डिमांड कभी कम होने वाली नहीं है। इनमें आपको कोई बहुत ज़्यादा कुछ करना नहीं है, केवल भाई बंडल खरीदने हैं और वैसे के वैसे बंडल आपको मार्केट में बेचने हैं। इनमें आप एक दिन का एक हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये आराम से कमा सकते हो। वैसे यहाँ पाँच हज़ार से लेकर दस हज़ार दिन का प्रॉफिट होगा। तो इस बिजनेस को कैसे करना है, माल कहाँ से ख़रीदना है, क्या लाइसेंस की ज़रूरत पड़ेगी, सब कुछ आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो प्रणाम मेरे प्यारे पृथ्वीवासी, मेरा नाम है परखा बोका और आप दृष्टा बने हैं देश की सबसे भरोसेमंद यूट्यूब चैनल pyor business के। तो चलिए फटाफट ये बिजनेस भी सीख लेते हैं। अब दोस्तों, चाहे दुकान हो, चाहे घर हो, चाहे मॉल हो, चाहे खेत हो, हर जगह आपको केबल की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये बिजनेस करके आप अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते हो। यानी कि आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ फ्लेक्सिबल केबल के बिजनेस के बारे में। अब इन बिजनेस को आप चाहो तो wholesale में भी कर सकते हो और आप चाहो तो रिटेल से भी इनको स्टार्ट कर सकते हो। अगर आप इन बिजनेस के बारे में थोड़ा बहुत कुछ जानते हो, आप थोड़ा इलेक्ट्रिक का, इलेक्ट्रिशियन का अगर आपने काम किया है तो आप इनको wholesale से भी स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपको इनके बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं है, कुछ भी जानकारी नहीं है, तो भाई आप इन बिजनेस को रिटेल से स्टार्ट कर सकते हो। अब बात करते हैं कि इन बिजनेस में आपको कैसे काम स्टार्ट करना है। देखिए, अगर आपको रिटेल में करना है भाई तो आपके पास एक अच्छी सी दुकान होनी चाहिए। भाड़े पे होगी तो चलेगा, घर नहीं है तो बड़ी बढ़िया बात है, मगर वो मार्केट के बीचों बीच में होनी चाहिए। और अगर आप wholesale में करना चाहते हो तभी आपके लिए दुकान की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आपके पास एक गोडाउन होना चाहिए। अगर गोडाउन नहीं है, आप अपने घर से भी इन बिजनेस को wholesale में स्टार्ट कर सकते हो। अब बात करते हैं कि माल कहाँ से ख़रीदना है। देखिए दोस्तों, जब भी आप कोई भी प्रोडक्ट wholesale में ख़रीदना चाहते हो तो इनकी बड़ी-बड़ी मार्केटें होती हैं। वैसे बॉम्बे में हैं, दिल्ली में हैं, गुजरात की बात करो तो अहमदाबाद में हैं। ये देश की कुछ ऐसी चार पांच बड़ी मार्केटें हैं जहां से आपको माल सस्ता मिल जाएगा। मगर एक बात है, जब भी आपको किसी बिजनेस को स्टार्ट करना है तो भाई कोई दिल्ली, बॉम्बे, कलकत्ता, अहमदाबाद जाने की ज़रूरत नहीं है। आप जो भी स्टेट में हो, ये भाई बात मैं अपने हर वीडियो में बता चुका हूँ, फिर भी लोग काफ़ी सारे कमेंट करके पूछते हैं कि हम माल कहाँ से खरीदे, हमें wholesale मार्केट कहाँ मिलेगी। तो आप जो भी स्टेट में हो, आपके आसपास में, आपके स्टेट में कोई एक सिटी तो सबसे बड़ी होगी जो मार्केट के लिए फेमस होगी, जहाँ पर wholesale में सारी चीज़ें मिलती होगी, तो उसी सिटी में आपको चले जाना है। आपको जाना है एक बड़े होलसेलर के पास। अब जो होलसेलर हैं, वैसे देखिए इनकी मार्केट मिलेगी, जो सिटी में जाओगे वहाँ आपको इनकी मार्केट मिलेगी और मार्केट में आपको काफ़ी सारे wholesale मिलेंगे। फिर इनमें से आपको सभी को मिलना है, सभी के पास से रेट लेना है, सभी के पास से इनकी क्वालिटी देखनी है। ये सब कुछ करने के बाद आपको लगेगा कि हाँ भाई ये होलसेलर हैं, इनका रेट ठीक है और इनका माल की जो क्वालिटी है वो बेस्ट है, तो फिर आपको भाई इनके पास से माल खरीदना है। अब माल लेके आपको अपने यहाँ आ जाना है। अब बात करते हैं कि इनमें इन्वेस्टमेंट कितना होगा। देखिए अगर इन्वेस्टमेंट की बात करें तो दोस्तों इन बिजनेस में देखिए केबल तो कई सारे आते हैं, कई सारे कई टाइप के केबल आते हैं, मगर आपको जो है वो केबल फ्लेक्सिबल केबल से ही शुरुआत करनी है, क्योंकि एक ही प्रोडक्ट से आप शुरू करोगे तो एक ही प्रोडक्ट को आप कम से कम कुछ कम इन्वेस्टमेंट से इनमें खरीद सकते हो इनको, और कम रेट में खरीद सकते हो। तो आप शुरुआत में यहाँ एक लाख का इन्वेस्टमेंट करके आप इन बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हो। वैसे आप इनमें दो लाख, चार लाख या पाँच लाख का इन्वेस्टमेंट करके भी आप इनको स्टार्ट कर सकते हो। अब बात करते हैं भाई कि यहाँ आपको क्या-क्या लाइसेंस की ज़रूरत पड़ेगी। तो देखिए दोस्तों, लाइसेंस में जो है वो अपने यहाँ जो नगर निगम है इनका गुमास्ता धारा का जो एक लाइसेंस आता है वो आपको ले लेना है। गुमास्ता धारा का लाइसेंस ले लोगे फिर इनके बाद आपके पास और कोई लाइसेंस नहीं होगा तो चलेगा। बाकी दोस्तों आपका बिजनेस जैसे जैसे बढ़ता जाएगा फिर वैसे बाद में आपको जीएसटी नंबर लेना है, आप अपने फर्म को रजिस्ट्रेशन भी करवा सकते हो। अब हम बात करते हैं कि माल को आपको कहाँ बेचना है। देखिए अगर आपको wholesale में बेचना है तो भाई आपके यहाँ जो इलेक्ट्रिक की दुकानें हैं इन दुकानों में आपको इन माल को बेच सकते हो। देखिए ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप wholesale के पास से माल लाओ, आप चाहो तो कोई बड़ी ब्रांड है जो आपके यहाँ चल रही है, आप इनका डिस्ट्रीब्यूटरशिप बन सकते हो, आप इनकी डीलरशिप ले सकते हो और किसी भी एक ब्रांड का माल भी आप बेच सकते हो। इनकी क्वालिटी अच्छी है और आपके यहाँ जो मार्केट है वो किस टाइप का है वो आपको देखना है और आपको लगेगा कि भाई ये जो ब्रांड है इनका माल अच्छा है, क्वालिटी अच्छी है और मेरे यहाँ चलेगी, तो उस टाइप की जो ब्रांड है इनकी आपको डिस्ट्रीब्यूटरशिप लेकर आप अपने यहाँ डिस्ट्रीब्यूटर के ज़रिए भी बेच सकते हो। बाकी भाई आप अपने हिसाब से माल खरीदो और बेचो। देखिए अगर शुरू शुरू में कोई कंपनी आपको डिस्ट्रीब्यूटरशिप शायद नहीं भी देगी, मगर जैसे आप wholesale मार्केट से माल लाओगे और ख़रीदना बेचना स्टार्ट करोगे तो जो ब्रांडें होती हैं इनको पता चल जाता है कि भाई ये जो बंदा है ये wholesale में माल बेचता है, wholesale में wire बेचते हैं, तो वो सामने से आपका कांटेक्ट करेंगे कि भाई हमारे ये प्रोडक्ट हैं, इनकी क्वालिटी बेस्ट है, आप इनकी डिस्ट्रीब्यूटरशिप ले लो। तो इस टाइप से आपको मिल जाएगा। बेचने का यहाँ कोई टेंशन नहीं है। जैसे मैंने बताया आपको दुकानों में जाना है, अपना जो अपने अपना जो माल है इनका एक सैंपल पीस लेके आ जा सकते हो, या wire का छोटा सा टुकड़ा आप लेके जा सकते हो, एक मीटर दो मीटर का या एक दो फुट का, इनको दिखा सकते हो कि इस टाइप का हमारा क्वालिटी आएगा, इनमें इतने तार आते हैं ये, क्योंकि देखो इसमें कई सारी क्वालिटी होती है, जैसे कि one point zero point five M M है, वन एम एम है, वन पॉइंट फाइव एम एम है, टू एम एम है, तो इसमें काफ़ी सारी वेराइटी आती हैं, काफ़ी सारी क्वालिटी भी आती हैं, तो वो सब आपको समझना है। और माल खरीदने से पहले दोस्तों आपको अपने लोकल मार्केट में सर्च कर लेना है। अगर आपको कुछ भी पता नहीं है तो आपको किसी कोई इलेक्ट्रिक की जो दुकान है इनमें आपको दो चार महीने नौकरी कर लेना है, या अगर आप नौकरी नहीं कर सकते हो तो अपने यहाँ जो लोकल में जो दुकानें हैं, वैसे काफ़ी सारी दुकानों में आपको घूमना है और अच्छी तरह से इनकी क्वालिटी समझना है, फिर आपको माल लेने के लिए जाना है। अब बात करते हैं कि इनमें कितना प्रॉफिट होगा। देखिए भाई, ये जो बंडलें होते हैं इनकी प्राइस की बात करें तो ये लगभग दो सौ रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये के आपको मिलेंगे, जैसे जिनकी क्वालिटी उन पर उनके रेट होते हैं। तो अगर प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ आपको प्रति बंडल दस रुपये से लेकर दो सौ तीन सौ रुपये तक एक बंडल में प्रॉफिट मिल सकता है। अब मान लीजिए किसी बंडल में आपको सौ रुपये प्रॉफिट मिल रहा है और आपने किसी पार्टी को बीस बंडल बेचे तो भी यहाँ आपका दो हज़ार का प्रॉफिट हो जाएगा। और अगर आपने दिन में केवल पाँच ऑर्डर लिए तो भी आप दिन का दस हज़ार रुपये प्रॉफिट कर सकते हो। तो इस टाइप का जो है वो प्रॉफिट है इन बिजनेस में, आप आराम से कर सकते हो। तो दोस्तों कैसा लगा आज का ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। हम फिर मिलेंगे ऐसे ही एक और यूज़फुल वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।